इसका कॉस्टिन वन है इस तरीके से अगर आप रैंडम लिस को स्वल करोगे तो कभी भी आपका अंसर नहीं आएगा तो आपको करना क्या है स्टेप बाइ स्टेप स्वल करना है कोई भी कोश्टन है फर्स लाइन बढ़ दे है अगर आप सब्ट्रेक्ट करते हैं वन अपॉन टू किसी नंबर से अब वो नंबर आपको पता है नहीं पता है वो ही हमें निकालना है आप एजियूम कर लेजिए let the number be x वो number x है ठीक है अब उस में से जब x में से आप 1 by 2 माइनस करते हो फर्स लाइन तो यही लिखी गई है फिर उसके बाद क्या कहा है and multiply the number by 1 by 2 इस numbers को आपको multiply करना है 1 by 2 से यह आपने multiply कर दिया फिर लिखा गया है कि you get 1 by 2 आपको 1 upon 8 आपको 1 upon 8 मिलता है आपको क्या बताना है अब इस equation को simplify करना है ठीक है guys आप क्या कीजिए इस में simplify करने के लिए इस 1 upon 2 को सबसे पहले हमें remove करना है इस 1 upon 2 को remove करने के लिए आप multiply कर दिजिए multiply by 2 to both sides both sides आप जो है multiply कर दिए 2 की जब आप 2 की multiply कर दोगे तो यह क्या जाएगा 2 into 1 upon 2 x minus 1 upon 2 is equals to 2 upon 8 इस 2 से यह 2 cancel हो जाएगा जो हमारा motive था यहाँ पर बच जाता है x minus 1 upon 2 और इसको आप 1 upon 4 2 1s और 2 4s अब यह equation देशे कितने simplify हो गई है आपकी इस minus 1 upon 2 को आप right side ले जाएगे यह 1 upon 2 left side और right side दोनों add कर दीजिए तो इसको आप क्या ले सकते हो 1 upon 4 और यह minus 1 upon 2 right side आने के बाद आपका plus हो जाएगा ठीक है क्योंकि यह addition में है ठीक लिए इसलिए यह add हो रहा है अब आप जब इसका lcm करते है x is equals to lcm इसका 4 आजाएगा और से 4 डिवाइड करेंगे तो 1 1 into 1 1 और 2 divided by 4 2 2 into 1 2 x की value guys 3 upon 4 आजाएगा ठीक है इस तरीके से यह इसका answer हो जाएगा अब आप इसको verify भी कर सकते हैं verify करने के लिए आपको क्या करना होगा आपको इस equation में जो आपकी equation थी x की value कितनी आई है 3 upon 4 और आपकी equation क्या थी 1 upon 2 into x minus 1 upon 2 ठीक है answer क्याना चाहिए आपका 1 upon 8 आप x की जगा यह value पुट कर दीजे 3 upon 4 minus 1 upon 2 यह सिर्फ verify वाला part है guys यह आपको solution नहीं करना है अगर आपको verify करना है कि आपका answer सही है नहीं है LHS RHS के equal है यह नहीं है यह आप L से में लिए यह 2, 3, 6 और 2, 4 जा यह 1 upon 2 यह 1 upon 8 के equal है यहां से आप चाहिए सकते है 1 upon 2 into 2 upon 8 is equal to 1 upon 8 तो guys देखिए यह LHS आपकी RHS के equal आगी है ठीक है इसी को हम solution बोलते है ना X की value जो LHS और RHS को equal कर दे उसको हम क्या बोलते है solution next question देखते है guys होग अच्छा question है the perimeter of the rectangular swimming pool swimming pool होता है ठीक है उसकी shape क्या है guys rectangle की है कुछ इस तरीके से rectangle है अब उस rectangle का perimeter मैंने पहले भी आपको perimeter बताया था कि perimeter क्या होता है rectangle का perimeter होता है 2 into length plus breadth और उस perimeter की value 154 meter दी गई है यह क्या है उसकी length है और यह breadth है अब length को क्या कहा गया है कि its length is 2 meter more than twice its breadth नहीं तो length दी गई है नहीं breadth दी गई है लेंगन length को बताया गया है breadth की form में तो हमें breadth को assume करना पड़ेगा let breadth be x meter आप मान लीजें कि breadth जो है x meter है तो length क्या हो जाएगी length क्या है twice है breadth की मतलब 2x और 2 ज्यादा है उससे तो 2 प्लस 2x यह बन जाएगी अब आपको आपका काम जो है over हो गए आपको length भी पता है इतने meter है breadth भी पता है इतने meter है आपको parameter में सिर्फ value put करनी है इस formula में ठीक है parameter क्या दा 2 into l plus b is equals to 154 meter guys आपकी अभी length आई है 2x plus 2 और breadth आपकी x है यह 154 है इस 2x और x को add कर दीजे 3x आजाएगा और यह 2 यह आपका multiply 2 में है जब भी किसी भी हमने याद है आपको जब भी हम 2x is equals to 15 होता था तो हम इस variable के साथ वाले से पूरी equation को divide कर देते थे ऐसे ही आप इस 3x plus 2 को मान लिजे कि यह एक y है मतलब एक variable है इसके साथ क्या है एक constant है तो आप divide कर दीजे पूरी equation को 2 से divide the whole equation by 2 आप 2 से divide कर दीजे तो यह क्या जाएगा 3x plus 2 यह 2 से 2 cancel आपका और यह 154 upon 2 इसको आप लिख सकते है 77 यह आपकी equation 3x plus 2 is equal to 77 left out ही है ठीक है यहाँ पर लिख देता हूँ answer इसका 3x plus 2 is equal to 77 यह 2 आपका right side जाने के बाद minus हो जाएगा 3x as it is और यह 75 3x ऐसे ही जैसे यह variable के साथ एक constant है आप इस 3 को divide कर दीजे पूरी equation से यह क्या हो जाएगा 75 upon 3 is equal to 25 आपकी breadth 25 meter आई है कितनी आई है 25 meter ऐसे ही आप length निकाल सकते है length क्या दी 2x plus 2 मतलब 2 into 25 plus 2 मतलब 52 meter यह आपकी length है और यह आपकी breadth है next question है guys the base of an isocellus triangle सबसे पहले isocellus triangle देखते हैं isocellus triangle क्या होता है वो triangle जिसकी 2 sides तो equal होती है ठीक है जिसकी 2 sides equal होती है अब माल लीजे यह इसकी 2 sides equal है और इसकी 3rd side यह है तो हम question देखते हैं the base of an isocellus triangle is 4 by 3 cm जो base दिया गया है isocellus triangle का वो 4 by 3 cm है और जो दूसरी other sides है उनकी हमें length बतानी है इनकी अब यह कितनी भी equal तो होंगी ना यह अगर यह x होगी आपकी तो यह भी x होगी आप assume कर लीजे let the length of equal sides be x meter उनकी length जो है x meter है तो इसका perimeter क्या होगा इस side और यह side और यह side का sum x plus x plus 4 upon 3 का sum और आपका perimeter दे रखा है कितना है for 2 upon 15 यह x और x add करते हैं तो 2x आजाता है plus 4 upon 3 और इसको simplify कर लीजे 15 for the 60 और 60 plus 2 62 upon 15 is equal to 2x plus 4 upon 3 इस equation को हमें simplify करनी है अभी ठीक है guys 62 upon 15 is equal to 2x plus 4 upon 3 को simplify करनी है 62 upon 15 is equal to 2x plus 4 upon 3 अब इस equation को कैसे solve करेंगे जैसे अभी तक हम करते आ रहे थे ठीक है चाहे तो आप minus 4 upon 3 add कर दीजे left और right side या जब आप इस 4 upon 3 को इस right side ले जाएंगे तो guys ये value क्या हो जाएगी negative minus 4 upon 3 is equal to 2x यहाँ पर L सेम लेजे 15 का 15 बन इंटो 62 3 5 जा 15 5 जा 20 ये 2x और ये 42 upon 15 रिमेनी हो जाएगा और ये 2x है ऐसे ही आप इस equation को चाहे तो आप पूरी से 2 से divide कर दीजे या इस 2 को नीचे ले जाए ये बात एक ही है तो ये बचे जाएगा 42 upon 15 इंटो 2 ठीक है guys और ये क्या हो जाएगा आपका 42 upon 30 अब ये आपका बचा है इसको 6 से divide कर सकते है 6 5 जा 30 6 7 जा 42 ये आपका 7 upon 5 मिटर आ जाएगा दोनों साइट इतनी आ जाएगा ठीक है guys next question क्या है sum of two numbers दो numbers का sum दिया गया है 95 है कोई भी दो numbers हो सकते हैं अगर एक number दूसरे से exceed करता है 15 मान लीजिए कोई भी number let the number be x हम आ लेते हैं x है कोई भी number ठीक है तो दूसरा number क्या होगा second number will be 15 जादा है मतलब x plus 15 अब उन दोनों numbers के sum दे रखे हैं हमें तो आप लिख सकते हैं x plus x plus 15 का sum कितना है कितना है guys 95 अब आपको सिर्फ solve करना है x plus x कितने हो जाएंगे आपके 2x plus 15 is equal to 95 और ये 15 को आप इधर ले जाएंगे 95 minus 15 ये 2x बचे जाएगा ये आपका क्या बचा है 2x is equal to 80 2x is equal to 80 है तो x की value कितनी आ जाएगी guys 2x is equal to 80 है x की value 80 by 2 ये 2 divide में चला जाएगा अगर multiply में होता है तो divide में चला जाता है और x की value आपकी 40 आ जाएगी ठीए guys एक number क्या है 40 है और तो दूसरा number क्या होगा second number second number x plus 15 मतलब 40 plus 15 guys और ये कितना हो जाएगा 55 और अगर आप इन दोन numbers को add करोगे तो आपका 95 ही आएगा ये आपका first number है first number ठीक है ये question number fifth है guys दो numbers दिये गए है ratio में मैंने आपको बताया था जब भी ratio दिया गया होता है तो हम उससे दोनो numbers निका सकते हैं तो ये ratio दिया गया है 5 और 3 का तो आप इससे numbers निका सकते हैं तो numbers क्या होंगे numbers will be 5x and 3x आप assume कर लीजे कोई x number है जो दोनों में multiply हो रहा है तो numbers ये हो जाएंगे आपके 5x और 3x अब कहा गया है कि इन दोनों number का difference 18 है तो numbers क्या होंगे simple सी बात है 5x minus 3x का difference कितना है 18 हमें x की value यहां से पता चल जाएगी 2x की value कितनी आ जाएगी आपकी 18 और ये divide में हो जाएगा तो x की value 9 आ गई है अब numbers बताने है first number कितना था 5x मतलब 5 into 9 तो ये क्या जाएगा 45 और second number 3x था तो 3 into 9 ये number कितना जाएगा 27 जब आप 45 में से 27 minus करते हो तो 18 ही आता है